नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
आज की न्यूज देने से पहले आप सभी को बता देना चाहता हूं कि आज की सभी न्यूज संक्षिप्त में होंगे। कल से आप लोगों को नियमित रूप से सभी न्यूज मिलेंगे। झारखंड में आज 530 नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो गढ़वा से पचासी, रांची इकहत्तर, पलामू तिरसठ, पूर्वी सिंहभूम उनचास, पश्चिमी सिंहभूम चौवालीस, बोकारो उनतीस, हजारीबाग सत्ताईस, सिमडेगा पच्चीस, धनबाद अठारह, लातेहार अठारह, साहेबगंज चौदह, देवघर चौदह, गुमला बारह, खूंटी बारह, सरायकेला ग्यारह, रामगढ़ नौ, गोड्डा आठ, कोडरमा आठ, पाकुड़ छः, जामताड़ा तीन, गिरिडीह एक, चतरा एक, दुमका से एक मरीज मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या अठारह हजार एक सौ छप्पन है, जबकि आठ हजार नौ सौ अंठानवे लोग स्वस्थ हुए और एक सौ सतहत्तर की मृत्यु हुई है। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या बाईस लाख चौदह हजार एक सौ सैंतीस है, जबकि पंद्रह लाख चौंतीस हजार दो सौ अठहत्तर लोग स्वस्थ हुए और चौवालीस हजार चार सौ छियासठ की मृत्यु हुई है। भारत में नए केस बासठ हजार एक सौ सत्रह मिले हैं, जबकि चौवन हजार चार सौ चौहत्तर लोग स्वस्थ हुए और एक हजार तेरह की मृत्यु हुई है। राज्य में एक्टिव केस रविवार को नौ संक्रमितों की मृत्यु हुई है, जो रांची से दो, पलामू, पश्चिमी सिंहभूम, देवघर व गिरिडीह से एक एक की मृत्यु हुई है। वहीं पूर्वी सिंहभूम से तीन मरीज की मृत्यु हुई है। बता दें कि रविवार को 607 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। राज्य में एक्टिव केस इस प्रकार हैं: रांची दो हज़ार तिरसठ, पूर्वी सिंहभूम अठारह सौ छप्पन, धनबाद चार सौ सात, गोड्डा तीन सौ उनहत्तर, हजारीबाग तीन सौ संतावन, जामताड़ा तीन सौ संतावन, पलामू दो सौ पंचानवे, कोडरमा दो सौ तिरासी, खूंटी दो सौ बयासी, गिरिडीह दो सौ अठहत्तर, गढ़वा दो सौ चौंसठ, पश्चिमी सिंहभूम दो सौ इकसठ, सरायकेला दो सौ तिरपन, गुमला दो सौ इकतालीस, चतरा दो सौ अड़तीस, देवघर दो सौ चौदह, बोकारो दो सौ तेरह, साहेबगंज दो सौ सात, पाकुड़ एक सौ संतानवे, रामगढ़ एक सौ बयासी, लातेहार एक सौ उनहत्तर, सिमडेगा एक सौ उनचालीस, दुमका संतानवे, लोहरदगा से उनासी मरीज एक्टिव हैं। झारखंड में पहला प्लाज्मा थेरेपी सफल रहा है। बता दें कि अड़सठ वर्षीय वृद्ध प्लाज्मा थेरेपी से स्वस्थ हुए हैं। आईआरबी जवानों में लगातार संक्रमण का खतरा बढ़ता ही दिख रहा है। 250 में से 80 जवान पॉजिटिव पाए गए हैं। विभाग ने सुविधा नहीं मिलने का आरोप नहीं लगाया है। हड़ताली मनरेगा कर्मियों को 48 घंटे के अंदर उपायुक्त ने कामकाज पर वापस आने को कहा है। यदि वे वापस नहीं लौटते हैं तो उन्हें हटाकर उनके स्थान पर दूसरे लोगों को नियुक्त करने की बात कही है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने राज्य में बढ़ती बेरोजगारी का चिंता व्यक्त किया है। उन्होंने कहा है कि राज्य में बेरोजगारी बड़ी समस्या है। राज्य सरकार इन चुनौतियों से निपटने के लिए प्रतिबद्ध और प्रयासरत है। झारखंड में जल्द खोले जाएंगे पैंतालीस सौ लीडर स्कूल। स्नातक कर रहे विद्यार्थियों के लिए अब एक सेमेस्टर अप्रेंटिसशिप करना अनिवार्य कर दिया गया है। विद्यार्थियों को एक सेमेस्टर में अप्रेंटिसशिप करना होगा। झारखंड में तिरंगा मास्क पहनना और बनाना या बिक्री करना राष्ट्रद्रोह माना जाएगा। तिरंगा मास्क पहनने वालों को, बिक्री करने वालों को पर मुकदमा दर्ज होगा। बोकारो जिला के एरिया कमांडर व सब जोनल कमांडर को सुरक्षा बलों ने गिरफ्तार कर लिया है। झारखंड में विश्व आदिवासी दिवस लॉकडाउन के बावजूद भी उत्साहपूर्वक मनाया गया, जिसमें मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन कुछ नए अंदाज में दिखे।
जामताड़ा के जिला अध्यक्ष अभिजीत भंडारी ने राज्य सरकार से 15 अगस्त तक सैलून खोलने की अनुमति मांगी है। उन्होंने कहा है कि सैलून नहीं खोले गए तो नाई समाज 15 अगस्त से अनिश्चितकालीन धरना पर जाएंगे। पीएम किसान की छठी किस्त आठ करोड़ पचास लाख किसानों को जारी कर दिया गया है। बता दें कि किसान 2000 की छठी किस्त बैंक जाकर निकाल सकते हैं। 15 अगस्त को स्वतंत्रता दिवस पर बच्चे नहीं आएंगे स्कूल, सिर्फ शिक्षकों को ही करना होगा झंडोत्तोलन। जैक बोर्ड दसवीं बारहवीं कंपार्टमेंट परीक्षा के लिए आवेदन शुरू कर दी है, विद्यार्थी आवेदन कर सकते हैं। होमगार्ड जवानों को ड्यूटी देने के बदले पैसे मांगे जाने के मामले पर डीएसपी पर जांच का आदेश डीजीपी ने दिए हैं। बता दें कि बोकारो के एक होमगार्ड ने होमगार्ड डीएसपी पर पैसे मांगने का आरोप लगाया था। देवघर हादसा, नवनिर्मित सेप्टिक टैंक के दम घुटने से छह लोगों की मौत हुई है। झारखंड में पुलिसकर्मियों पर संक्रमण का खतरा बढ़ता ही जा रहा है। आपको बता दें कि अब तक तेईस सौ से अधिक पुलिस वालों को कोरोना से संक्रमित होने, जबकि पाँच की मौत होने की पुष्टि हुई है। राज्य भवन में बुलावे पर राज्यपाल से स्पीकर रविंद्रनाथ महतो ने मिले हैं। उन्होंने कहा है कि नेता प्रतिपक्ष के मुद्दे पर बात हुई। राज्य भर में युवा कांग्रेस ने युवाओं के लिए रोजगार दो अभियान को सोशल मीडिया के माध्यम से जारी किया है। बता दें कि जिसमें चौबीस हजार ट्वीट और बारह सौ वीडियो जारी किए गए हैं। गिरिडीह में हाथी के कुचलने से एक युवक की मौत हो गई है। झारखंड के सभी जिलों में 15 अगस्त तक गंदगी मुक्त भारत अभियान चलाया जा रहा है। किसानों के मुद्दे को लेकर दीपक प्रकाश ने कहा है कि आत्मनिर्भर भारत तब बनेगा जब किसान आत्मनिर्भर बनेंगे। कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने किसानों के लिए 2000 करोड़ रुपए की माफी का वचन दिया है। बता दें कि किसानों की जल्द ही ऋण माफ किए जाएंगे। धन्यवाद। आज के लिए बस इतना ही। कल से आपको नियमित समय पर सुबह चार बजकर पैंतालीस मिनट में वीडियो मिलेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों को व्हाट्सएप पर अवश्य शेयर करें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट में अपना सुझाव अवश्य दें। Thank you.